आज मैं आपको मटके में chicken dum biryani बताऊंगा। काफी लोग बोलते हैं कि इसे घर में बनाना तो नामुमकिन, कुछ नामुमकिन नहीं है।
है।
आज मैं आपको सिखाऊंगा कैसे राइस लपेटा हुआ मिलेगा आपको चिकन।
क्या पे
इस रेसिपी को आप होटल या फिर अपने रेस्टोरेंट में भी यूज कर सकते हैं। तो चलिए फिर वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने लिया है बासमती राइस। ये राइस थोड़ा लंबा होता है और बिरयानी के लिए एकदम परफेक्ट भी होता है।
है।
इसे सिंपली आपको एक दो बार अच्छे से धोना ताकि इसका सारा स्टार्च निकल जाए और फिर इसे आधा घंटे छोड़ देना है भिगो के।
है। और
ये तो हो गया पहला काम। दूसरा काम है बरिस्ता बनाने का। अब आप पूछेंगे बरिस्ता किसे कहते हैं?
अब
बरिस्ता कहते हैं फ्राइड अनियन को। बहुत ही सिंपल है, गरम तेल में पतले पतले प्याज डालने हैं और सुनहरे कलर होते ही उन्हें निकाल देना। ये रेडी हो गया बरिस्ता।
देना है।
ये मेन इंग्रेडिएंट है बिरयानी का। अब करेंगे सबसे इंपॉर्टेंट काम, चिकन को मैरिनेट करने।
करने का।
सबसे पहले चिकन में डालेंगे जिंजर गार्लिक का, फिर मैंने डाला है लाल मिर्ची पाउडर और इसे कहते हैं धनिए का पाउडर, फिर डाला है हल्दी पाउडर।
पेस्ट पाउडर
मसालों में सबसे आखिरी में डाला है बिरयानी मसाला पाउडर।
पाउडर।
उसके बाद सबको बैलेंस करने के लिए नमक और सबसे आखिरी में दही। अगर आपको पता चल गया कि कल बिरयानी बनानी है तो आप क्या करिए, रात को इस चिकन को मैरिनेट करके छोड़ दीजिए। अगर उसी दिन बनानी है तो कम से कम आधा घंटे मैरिनेट करके छोड़ना है आप।
अगर को
चिकन भी मैरिनेट हो गया। अब क्या करेंगे, चिकन को पकाएंगे। यहाँ पे आप देखेंगे मैंने एक कढ़ाई में तेल डाल के उसमें खड़े मसाले ऐड, खड़े मसालों के साथ साथ स्लिट करी हुई ग्रीन चिली भी ऐड करी है।
किए
उसके बाद जो चिकन हमने मैरिनेट किया था ना, वो ऐड करना है। अब इसके अंदर थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि चिकन आराम से पक जाए और हमारा थोड़ा सा सालन भी निकल जाए। हमें चिकन को बॉईल आने तक पकाना, उसके बाद ढकना है और 10 से 12 मिनट तक पकने के लिए छोड़ देना है। ये लीजिए, चिकन बनके तैयार हो गया है ना।
है।
सिंपल एकदम चिकन को पकाना। ये जो चिकन है ना, इसे हम यूज करेंगे दम लगाने में और पीछे जो ग्रेवी रह गई है ना, उसे हम यूज करेंगे सालन बनाने।
में।
चलिए अब चिकन हटाते हैं और राइस को पकाते हैं। एक कढ़ाई या बर्तन जिसमें भी आप राइस बनाना चाहें उसमें पहले डालिए पानी, फिर डालना है आपको दूध। हाँ जी दूध। खुशबू के लिए डालेंगे केवड़े का पानी, ये भी मैंडेटरी होता है बिरयानी राइस बनाने के लिए।
लिए।
फाइनली इसके अंदर थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे और बॉईल आने का इंतजार करेंगे। एक क्वेश्चन है आपके लिए, अगर आपको ये पता है दूध क्यों डाला जाता है तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, नहीं तो मुझसे पूछ लीजिएगा कमेंट बॉक्स में।
अगर है
अब आप देख सकते हैं बॉईल आ चुका है।
में।
बस उसी टाइम आपको राइस को भी इसमें डाल देना है। भीगे हुए राइस डालने के बाद ना इसमें थोड़ा सा ऑयल भी डालेंगे, जिससे आपके जो राइस है ना आपस में चिपकेंगे नहीं। अब याद रखिए राइस को आपको सिर्फ एक बार ही अच्छे से मिलाना है, नहीं तो राइस बहुत जल्दी टूट भी जाते हैं।
है।
यहाँ पे आप मेरी उंगली देख रहे हो ना, इसका पहला मार्क एक इंच, उतना पानी होना चाहिए बॉइलिंग के लिए। ये परफेक्ट मेजरमेंट है राइस के बॉइलिंग का।
ये
अब इसे ढक के पका लीजिए 10 मिनट में आपका राइस बिरयानी बनाते समय राइस को पूरा नहीं पकाया जाता है, 90% ही कुक किया जाता है ताकि दम लगाते समय ना उसकी खिचड़ी ना बने।
रेडी।
अब सिंपली आप एक स्टेनर ले लीजिए और राइस को उसमें छान लीजिए, फैला फैला के डालना है ताकि राइस ना अच्छे से ठंडा भी हो जाए और ओवर कुक ना हो। ये छोटी छोटी सी टेक्निक्स ना आपकी बिरयानी परफेक्ट बनाएगी। ये जो मैं डाल रहा हूँ इसे कहते हैं फूड कलर। ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो ही डालिए। इससे आपका बिरयानी राइस ना थोड़ा अट्रैक्टिव दिखेगा। यहाँ पे मैंने एक मटकी ले ली है दम लगाने के लिए। इसमें आप सबसे पहले कुक्ड वाला चिकन ऐड करेंगे। सिर्फ चिकन ही नहीं, अगर आप वेज बिरयानी बना रहे हैं तो आप यहाँ सोयाबीन, पनीर या फिर वेज भी ऐड कर सकते हैं। सबसे पहले मैंने चिकन की लेयर लगाई थी, अब मैंने लगाई है राइस की एक लेयर। इस वीडियो को यहाँ पे स्किप मत करिएगा, पूरा देखिएगा, तभी तो आप समझ पाएंगे दम बिरयानी कैसे बनाई जा रही है। पहली लेयर लगाई चिकन की, फिर लगाई राइस। यहाँ आप देख सकते हैं बरिस्ता है, थोड़ा धनिया है और पुदीना है। इन तीनों को हमें थोड़ा थोड़ा करके डालना है। इसके बाद एक दो बूंद केवड़ा वाटर के भी डाल दीजिए, खुशबू तभी तो फैलेगी। फिर से चिकन ऐड करना है थोड़ा सा, उसके ऊपर एक और लेयर लगानी है राइस। उसके बाद फिर से रिपीट करना है बरिस्ता, पुदीना, धनिया की पत्तियां और केवड़ा वाटर। यहाँ तक आ गया ना समझ। अब फाइनल बैच डालिए। फाइनल जो चिकन बचा कुचा है ना वो सारा डाल दीजिए, ऊपर जो बचे कुछ राइस है वो भी सारी डाल दीजिए। फिर इससे आपको ना सील पैक करना है, इसके कवर पे आटा लगा दम लगा दीजिए, या तो फिर अब गैस पे या फिर कोयले। अगर गैस पे लगा रहे हैं तो सिर्फ 10 मिनट के लिए एकदम लो फ्लेम और कोयले पे 15 मिनट के लिए। ये लीजिए, दम भी लग गया और 90% जो कुक था ना वो 100% राइस भी कुक हो गया। अब मैं आपको दिखाता हूं कि लपेटा हुआ कैसे है ये चिकन के अंदर। कोई ये देख के बता ही नहीं पाएगा कि राइस अलग कुक किया गया है और चिकन भी अलग कुक किया गया है।
इसके अंदर
खुशबू भी इतनी खतरनाक आएगी कि अगर आप एक बार बनाएंगे तो पूरा घर महक जाएगा। तो अब ये बताइए आपको मेरी वीडियो कैसी लगी? कमेंट बॉक्स इंतजार कर रहा है आपका।